दोस्तों एक स्वस्थ इंसान हर रोज करीब 20,000 बार सांस लेता है और इसमें फेफड़े हमारी मदद करते हैं आज के पिर्दूर्शित वातावरन और लोगों के रहन सेहन की बजह से फेफड़ों को बहुत नुकसान पहुंच रहा है सिगरेट, बेड़ी, तंबाकू, पिर्दूशन, फेफड़ों को बुरी तरह पिर्भावित कर रहे हैं स्मोकिंग यानि दोमरपान एक ऐसी चीज है जो हमारे दिल और फेफड़े दोनों के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है धोमरपान से हमारी त्वेचा, बाल और दिमाग पर बुरा पुरभाव बढ़ता है डवलो एचो यानि के विश्वल स्वाष्टे संग्टन के मताबिक दुनिया में होने वाली हर रोल्ज दस मोतों में से एक मोत तंबाकू के कारण होती है करीब 70 लाग लोग दुनिया भर में पिरती वर्ष तंबाकू के कारण ही मरते हैं तंबाकू और सिगरेट में निकोटिन पाये जाता है इस निकोटिन की खास बात यह है कि हमारा दिमाग धीरे-धीरे इसके डोस बढ़ाता जाता है यानि जब कोई वैक्ती तंबाकू खाना या सिगरेट पीना शुरू करता है तो दिन पिरती दिन हमारे दिमाग और शरीर की इसे जहिलने की चमता बढ़ती चली जाती है दिमाग अपने आपको इसके कितने अनुकूल कर लेता है कि पहले जो एक सिगरेट से हमें संतुष्टी मिल जाती थी वो धीरे-धीरे 2, 4, 6, 5 और 1 डिबबी फिर 2 डिबबी तक बदल जाती है इसके बाद निकोटिन हमारे खोन और दिमाग में अपनी जड़े पूरी तरह जमा लेता है और हमारी आदत को हमारी जरूरत में बदल देता है दोस्तो तंबाको में 4,000 से ज्यादा नुकसान देख केमिकल पाय जाते हैं सिगरेट में 40 ऐसे रसायन पाय जाते हैं जो कैंसर की में वज़ा बनते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तो जानते हैं कि जो कैंसर की वज़ा बनने वाले डिफरेंट तरह के रसायन सिगरेट या पीडी के अंदर पाय जाते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और उनसे क्या-क्या नुकसान होता है दोस्तो सिगरेट में निकोटिन पाये जाता है निकोटिन यह लट लगाने वाला एक कैमिकल है काफी शक्तिसाली है और तेजी से रियक्षन करता है सिगरेट के लट इसी की वज़ा से लगती है इसमें कोईला और पेट्रोलियम जैसे ज्वलनशील पदारतों पा गुण होता है यह सिगरेट के जलते रहने में मदद करता है इसकी वज़ा से लिकेमिया हो सकता है अमोनिया टोईलेट क्लीनर और ड्राइ क्लीनिंग लिक्विट में इसके इस्तमाल किया जाता है यह तंबाकू से निकोटिन को अलग कर गैस में तबदील करता है असिटोन इसका इस्तेमाल नेल पोलेश अटाने में किया जाता है इसमें ज्वलनशील गुण होते हैं जो फेफडों को काफी नुकसान हो जाते है इसमोकिंग के समय दुहें के रूप में यह फेफडों में जमा होता है इसमोकिंग के दोरान जितनी टार बनती है उसका 70% सिर्फ फेफडों में जमा होता है आरसेनिक यानि के चुहे मारने का जहर, हाइड्रोजन साइनाइट जैसे काफी जहरीले रसायन भी इसके अंदर होते है दोस्तो लंबे समय तक दुमरपान करते रहने से मर्दों की सेक्स पावर उपर भी काफी असर पढ़ता है और भूप कम लगने की वज़ा से शरीर में पोशक तत्तों की कमी होने लगती है जिससे हमारा इम्यून सिस्टम पूरी तरह कमजोर पढ़ जाता है का जाता है कि एक स्वस्त फेफडे का रंग गुला भी होता है और धूम्रपान करने वाले लोगों के फेफडों का रंग काला होता है काले फेफडे हमारे शरीर के खून को भी धीरे धीरे काला बना देते हैं दोस्तों निकोटिन की लटके एक अलग लक्षण होते हैं जैसे कि भूख कम लगना अधिक लार्य कफ बनना पिटते दिन दिल की धड़कने तेजी से धड़कना चोटी सी बात पर बेचैनी महसूस होना ज्यादा सोना ज्यादा पसीना खाना और जल्दी दस्त हो जाना हर काम के लिए तंबाकू की ज़रुत महसूस होना, निकोटिन लेने की इच्छा बढ़ना, सिर्दर्ण होना और ध्यान के इंदर्द करने में दिक्कत होना ये सभी निकोटिन की लटके लक्षण है दोस्तो एक नॉर्मली इंसान जब इस्मोकिंग स्टार्ट करता है तो वो धीरे धीरे चैन स्मोकर बन जाता है, जब कोई सेगरेटिया बीडी पीता है तो ब्रेन में लगवग 10 सेकिंड और उसके बाद सेंट्रल नर्वस सिस्टम में 5 मिनट तक निकोटिन का असर रहता है हाला कि स्मोकिंग करने से थोड़ी देर के लिए काम करने की शम्ता बढ़ती जाती है लेकिन बाद में शरीर सुस्त होने लगता है धीरे धीरे काम करने की शम्ता कम होती जाती है और फिर धूमर पान की जुरुत महसूस होती है दोस्तो अपनी नेक्स वीडियो में हम डिसक करेंगे जो हमारे लंक्स में जितने भी एफेक्ट हैं या जितनी भी प्रोब्लम्स हैं उन सब को दूर करने में बहुत जादा लग प्री होगी ठीक है और कुछ टिब्स के बारे में भी बात करेंगे ड्रेंक और टिप्स को दोनों को यूज करके डेफिनेटली आप अपने इसको बिल्कुल एक नया जीवन दे सकते हैं तब तक के लिए हमारे इस वीडियो को प्लीज लाइक करें शेर करें एंड हमारे यूट्यूब चैनल देशी नुसके को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जो न्यू वीडियूस हैं उनके अपडेट्स आपको तुरंत म मिलते रहें थैंक यू फो वाचिंग